सो हेलो एवरीवन, तो जो हमारा मिडिल ईस्ट वाला रीजन है जहाँ पे Mediterranean sea है, Caspian Sea है, Black Sea, ये सारे जो रीजन है ये न्यूज़ में हर बार रहता है, ठीक है। और इस समय तो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है due to Russia Ukraine war and आपका जो अभी तुर्की में अर्थक्वेक आए हैं, सीरिया और तुर्की में जो अर्थक्वेक्स हैं रिसेंट में, उसकी वजह से ये रीजन काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। और UPSC ने पास्ट में कुछ ऐसे क्वेश्चन पूछे हैं जैसे कि Black Sea से Bordering कंट्री में से कौन सी नहीं है, Mediterranean sea से Bordering कंट्री कौन सी इसमें है। तो इस टाइप के जो क्वेश्चंस हैं वो UPSC फ्रीक्वेंटली उसने पूछे हैं पास्ट में, और आगे एग्जाम्स में चाहे वो CDS हो, CAPF हो या फिर NDA हो या फिर UPSC का कोई और भी एग्जाम हो, तो उसमें बहुत ज़्यादा चांसेस है कि अपकमिंग जो एग्जाम्स हैं उनमें ये तरह के क्वेश्चन पूछे जाने के बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है। तो इन तरह के क्वेश्चन को डील करेंगे और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं, क्योंकि हम लोग का थीम सीरीज चल रहा है जहाँ पर हम लोग पर्टिकुलर टॉपिक्स को टैकल कर रहे हैं जो बार बार रिपीटेड टॉपिक्स हैं आपके UPSC एग्जाम्स में। तो दो हम लोग थीम्स कर चुके हैं। The first one was regarding parliamentary committees and the second was land forms and the revolution, और तीसरा है हमारा Countries Bordering सीज। कौन कौन से सीज लेने वाले हैं यहाँ पे हम लोग, तो यहाँ पे हम लेंगे Mediterranean Sea, Black Sea, Caspian Sea और Red Sea, because ये वाला जो रीजन है जैसे मैंने बताया बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है, और यही जो इंपॉर्टेंट चार सीज़ हैं वो उसकी जो Bordering countries हैं उनके बारे में हम देखने वाले हैं। तो सीज़ और ओशन में डिफरेंस क्या होता है पहले ये समझिए। तो इन दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा कोई मेजर डिफरेंस नहीं होता है। मेन डिफरेंस ये है कि ओशन जो है वो रिलेटिवली साइज़ में बड़े होते हैं एज़ कंपेयर टू सीज़, और सीज़ को अगर हम ध्यान से देखें तो they are bordered by the countries और बाय the land, चारों तरफ से अगर हम देखें। और सबसे जो बड़ा सी है आपका that is Mediterranean sea, जिसको हम हिंदी में भूमध्य सागर भी बोलते हैं। तो चलिए एक एक करके देखते हैं कि किस सी को कौन कौन सी कंट्रीज़ बॉर्डर कर रही हैं विद ट्रिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला है हमारा Caspian Sea. Caspian Sea की यहाँ पे ट्रिक है तारीख, ठीक है। अब कंट्रीज़ क्या हैं वो आप देख पा रहे हैं, टी से यहाँ पे तुर्कमेनिस्तान है, ए से यहाँ पे अज़रबैजान है, आर से यहाँ पे रशिया है, आई से यहाँ पे ईरान है और के से कजाकिस्तान। अब सिर्फ ये तारीख देख लेने से और ये कंट्रीज़ देख लेने से क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो जाएगा, because वहाँ पे जो UPSC कंट्रीज़ रखेगा ना वो इस तरह से रखेगा जैसे कि टी की जगह वो जैसे तुर्कमेनिस्तान ना रख के वो टर्की रख देगा। जो टर्की नहीं, अब आपको पता नाम चेंज हो गया, तुर्की हो गया, तो अभी हम टर्की उसको बोलेंगे। तो यहाँ पे टर्की, तो आपको लगेगा हाँ यार टी तो था उसमें, तो टी से टर्की होगा। उस समय आपको ये रिकॉल नहीं आएगा कि भाई टी से दूसरी कंट्री भी कोई और हो सकती है। तो इसलिए जो भी आप देखें ना, जो कंफ्यूज आपको किया जा सकता है वो टी में किया जा सकता है कि टर-, तुर्कमेनिस्तान की जगह आपको टर्की रख देगा। तो याद रखिएगा Caspian Sea में टर्की नहीं होता है। अभी हम देखेंगे Mediterranean sea देखेंगे, Black Sea भी देखेंगे। इन दोनों को टर्की बॉर्डर कर रहा है, बस Caspian Sea को बॉर्डर नहीं कर रहा है। याद रखिएगा इस चीज़ को कि Caspian Sea को बॉर्डर नहीं कर रहा है टर्की। टी से यहाँ पे तुर्कमेनिस्तान है, ठीक है। और बाकी भी कंट्रीज़ पे फोकस कर लीजिए कि हाँ आर से रशिया है, के से कजाकिस्तान, ए से अजरबैजान और आई से ईरान। और इसको आपको करना कैसे है, आप इस लेक्चर को देखने के बाद खुद से आप लिखिए। आपको अगर एकदम टेस्ट करना है कि हाँ आपका माइंड में आपने सही चीज़ को वो फिट किया है, तो आप तुरंत किसी नोटबुक में सबको लिखिए कि भाई कैश Caspian Sea तारीख, और तारीख में कौन कौन सी कंट्री, किसका मतलब टी का मतलब क्या, ए का मतलब क्या, आर का मतलब, आई का मतलब और के का मतलब, ठीक है। तो इसमें ऐसा अभी कुछ बताने के लिए है नहीं, ये आपका Caspian Sea है और ये बॉर्डर कर रहा है किस आ, कौन कौन सी countries, Russia, Kazakhstan, Azerbaijan, Iran और तुर्कमेनिस्तान। आगे बढ़ते हैं Red Sea. तो Red Sea के लिए ट्रिक है देसी, क्या है, देसी बोलते हैं ना, देसी। तो ऐसे ही देसी ट्रिक है इसकी, D E double S E Y. ये भी बहुत कंफ्यूजिंग है। कंफ्यूजिंग इस सेंस में है कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे डबल एस है, ठीक है, और इसी रीजन में आपको पता है सोमालिया कंट्री भी है। तो अगर मैं सोमालिया रख दूंगा तो आपको लगेगा यार दो दो एस हैं, एक एस तो सोमालिया होगा ही। तो यहाँ पे ध्यान रखना, एक एस है यहाँ पे अफ्रीका का सूडान और एक एस है यहाँ पे एशिया का सऊदी अरेबिया। क्लियर है। डी से है यहाँ पे जिबूटी, वो ये ये कंट्री है, ठीक है, इसको जिबूटी बोलते हैं, ये डी से स्टार्ट होती है, तो ये आपका जिबूटी हो गया। ई से हो गया इजिप्ट, ठीक है, और एस से मैंने बता दिया सूडान है, और एक एस से सऊदी अरेबिया, और ये वाला जो ई आप देख रहे हैं इससे एरिट्रिया है, क्या है, एरिट्रिया है। और वाई से है यहाँ पे यमन, ये जो आप देख पा रहे हैं यमन। क्लियर है। ये जॉर्डन और जॉर्डन और जो इसराइल है वो बॉर्डर यहाँ पे नहीं करते हैं, याद रखिएगा। ये देसी ट्रिक को मत भूलिएगा। डी से जिबूटी, ई से एरिट्रिया, एस से सूडान, एस से सऊदी अरेबिया, ई से इजिप्ट और वाई से यमन, ठीक है, जिसको हिंदी में लाल सागर बोलते हैं। अब यहाँ पे Red Sea है, यहाँ गल्फ ऑफ एडन है, यहाँ पे स्ट्रेट है। अब वो स्ट्रेट को हम एक अलग लेक्चर में डील कर लेंगे, लेकिन अभी फोकस करते हैं countries bordering the sea. Red Sea भी क्लियर हो गया। अब आते हैं Black Sea पे। तो Black Sea की ट्रिक है the burger, the burger. अब द में यहाँ पे सिर्फ टी को आपको पिकअप करना है। टी से है टर्की, ठीक, टी से यहाँ पे टर्की, एच और ई से कुछ भी नहीं है। बी से यहाँ पे है बुल्गारिया, यू से है यहाँ पे यूक्रेन, आर से है यहाँ पे रोमेनिया, जी ई से, जी ई से है जॉर्जिया, ठीक है, जी ई यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जॉर्जिया, और फाइनली are से है रशिया। तो the burger, या फिर अगर आपको इसमें कंफ्यूजन हो रहा है पूरा द में, तो आप ऐसे याद रख सकते हैं कि ब्लैक। और एक चीज़, एक चीज़ मैं डिस्क्लेमर दे दूं कि इसमें से जितनी भी यहाँ पे आपको ट्रिक्स बता रहा हूँ, ठीक है, none of is, none of it is made by me, ठीक है, ये मेरी इसमें से कोई ट्रिक नहीं है, मैंने डिफरेंट सोर्सेज से लिया है कि भाई ये बेस्ट ट्रिक इसके लिए है, मतलब कोई एक सोर्स से भी नहीं है, ये डिफरेंट सोर्सेज से मैंने पिकअप किया कि भाई ये इसके लिए बेस्ट हो सकती है, इसके लिए बेस्ट हो सकती है, उस बेसिस पे आपको दे रहा हूँ, और उससे आपको कोई फ़र्क पड़ना भी नहीं चाहिए, ट्रिक कहीं से भी है, बस आपको याद होना चाहिए घुमा फिरा के, ठीक है। तो मैंने पूरा अपना टाइम इसमें दिया है कि भाई कहाँ से कौन सी ट्रिक जो है बेस्ट है, ठीक है, तो उस चीज़ पर पहले मैं आपको बताता हूँ। तो ये ब्लैक टर्की बर्गर आप ऐसे करके भी इसको याद रख सकते हैं। तो ब्लैक से हो गया आपका Black Sea. अगर आपको कन्फ्यूज़न होता है कि भाई इतनी सारी ट्रिक हैं, देसी भी है, तारीख भी है, ये बर्गर वाली ट्रिक हो गई, तो कौन सी किस सी के लिए, तो आप इसको ऐसे याद रख लो ब्लैक टर्की बर्गर, ठीक है। ब्लैक से Black Sea हो गया, टर्की से टर्की हो गया, और बर्गर तो था ही, बर्गर में मैंने आपको बता दिया, बी से बुल्गेरिया, यू से यूक्रेन, आर से रोमेनिया, जी ई से जॉर्जिया और आर से रशिया है। क्लियर है? तो आप ब्लैक टर्की बर्गर करके भी इसको याद रख सकते हैं, या फिर द बर्गर करके याद रखिए, जैसे भी, लेकिन याद होना चाहिए। अगर आपको कन्फ्यूज़न हो रहा है तो आप ब्लैक टर्की बर्गर का यूज़ कर सकते हैं। और आखिरी और सबसे कॉम्प्लेक्स है Mediterranean sea, ये बहुत कॉम्प्लेक्स है। लेकिन अब ये जो Mediterranean sea है ना, तीन कॉन्टिनेंट्स के कंट्रीज इसको बॉर्डर करती हैं। एक तो एशिया है, यूरोप है और अफ्रीका है। Asia, Europe, Africa. First will focus on Asia. Asia की जो कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं जो इसको बॉर्डर कर रही हैं, इसके लिए ट्रिक है सी लिस्ट। क्या ट्रिक है इसकी? सी लिस्ट। सी से है साइप्रस, ठीक है, सी से है साइप्रस, एल से है लेबनान, आई से है यहाँ पे इसराइल, एस से है यहाँ पे सीरिया और टी से है यहाँ पे टर्की। तो हो गया सी लिस्ट एशियन कंट्रीज। अब आते हैं अफ्रीका पे, ठीक है, यूरोप अभी छोड़िए, अभी डायरेक्टली अफ्रीका पे आइए। अफ्रीका की जो कंट्रीज़ हैं उनके लिए ट्रिक है मेटल। क्या है मेटल? एम से हो गया मोरक्को, ई से हो गया इजिप्ट, टी से हो गया ट्यूनीशिया, ए से हो गया अल्जीरिया, ठीक है, और एल से हो गया लीबिया, ठीक है। एम से मोरक्को, ई से इजिप्ट, टी से ट्यूनीशिया, ठीक है, टर्की मत इसको कर देना, ए से अल्जीरिया और एल से लिबिया, ठीक है, ना कि लेबनान, इसको लेबनान मत कर देना, ठीक है, क्योंकि लेबनान जो है वो आपका यहाँ पे हो चुका है एशिया वाले में, ठीक है। लेबनान बिल्कुल बॉर्डर कर रहा है लेकिन वो एशिया वाले में हो चुका है, क्लियर। तो एशिया की कंट्रीज़ के लिए सी लिस्ट है और अफ्रीका के लिए मेडल है। और यूरोप वाला सबसे कॉम्प्लेक्स है, इसी वजह से इसको मैं आपको लास्ट में करा रहा हूँ। तो पहले तो आप एशिया और अफ्रीका को अच्छे से पुख्ता करो कि हाँ ये मुझे याद हो गए, फिर यूरोप पे आते हैं। यूरोप वाला सबसे कॉम्प्लेक्स है, इसके लिए ट्रिक है मामी जी salute commander of BSF, मामी जी salute commander of BSF. और यहाँ पे ये आप देख पा रहे होंगे कि जो यहाँ पे कैपिटल लेटर्स हैं सिर्फ उसी का ही ये उस वही जो है एक कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो वो कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहली कंट्री तो है आपकी एम से मोनाको, ठीक है। मोनाको कहाँ पे है? मोनाको यहाँ पे मैप में दिख नहीं रहा, बट ये स्पेन और फ्रांस के बीच में है, ठीक है। यहाँ पे कंट्री पड़ता है मोनाको, ठीक है। ए से एम से हो गया, ए से है यहाँ पे अल्बेनिया, ठीक है, ए से ये अल्बेनिया कंट्री है। देन अगेन एम यहाँ पे आपको दिख रहा है, एम से है यहाँ पे आपका एक कंट्री है, ये तो मोनाको तो हो गया। यहाँ पे ये जब छोटा सा आइलैंड कंट्री देख रहे हो दैट इज़ माल्टा, ठीक है, ये हो गया माल्टा। और ये जो तीसरा एम यहाँ पे आप देख पा रहे हो, तीसरा M stands for this Montenegro, ठीक है, ये आपको देख पा रहे होंगे ये कंट्री मोंटीनेग्रो, ठीक है, एम हो गया। आई से अगर बात करें तो आई से आपका इटली है, ये आपका इटली देख पा रहे हैं। इसके बाद जी है, ठीक है, तो जी का यहाँ पे है ग्रीस, ग्रीस कहाँ पे आपको दिख रहा है, ग्रीस ये रहा आपका, ठीक है, ग्रीस। इसके बाद है आपका एस, यानी ये स्टैंड्स फॉर स्लोवेनिया, ठीक है, C stands for Croatia, B S F, B S F है आपका बॉस्निया, ये जो आप बॉस्निया देख पा रहे हैं। एस से है आपका स्पेन और एफ से है आपका फ्रांस, ठीक है। तो मामी जी सल्यूट कमा salutes commander of B S F है, फिर mummy ji salute commander of B S F, कैसे भी आप याद रखें, लेकिन ये सबसे कॉम्प्लेक्स है यूरोप वाला। पहले एशिया और यूरोप को एकदम से कंठस्थ करें और उसके बाद धीरे धीरे ये चीज़ें आपको एकदम से याद नहीं हो जाएंगी, आपको इस पर काम करना पड़ेगा थोड़ा। जैसे मैंने बताया, तुरंत इस सेशन के एंड होने के बाद आप यहाँ पे लिख ले लिखिए जो आपकी ट्रिक्स हैं, यहाँ पे पहले लिखिए Caspian Sea, यहाँ पे लिखिए Black Sea, यहाँ पे लिखिए Red Sea और यहाँ पे लिखिए Mediterranean sea. उसके बाद बिना देखे अपने आप से जितना भी याद आ पा रहा है उस ट्रिक को लिखें और उसमें कौन कौन सी वो कंट्रीज़ हैं उसको लिखें। यही इसके लिए एक ही तरीका है जिससे आप इन सारी कंट्रीज़ को याद कर सकते हैं आसानी से। अब इसके बाद मुझे नहीं लगता कि और चीज़ें आपके लिए आसान हो सकती हैं, आपको थोड़ा सा तो काम अपने से करना होगा। तो I hope ये वीडियो आपको हेल्प किया होगा, और अगर आपको हेल्प किया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कुछ भी आपका डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ड्रॉप करिएगा। बाकी हम लोग का अगला थीम कौन सा टॉपिक होना चाहिए, फिर अगला थीम कौन सा होना चाहिए, वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद। और बाकी आप लोगों का मॉर्निंग टेन ए एम पे सेशन चल रहे हैं, तो उसको इनसे जो भी आपके थीम थीम बेस्ड लेक्चर्स चल रहे हैं तो उनको कॉम्प्लीमेंट करिए एम सी क्यू सॉल्व करके, because जब तक आप एम सी क्यू सॉल्व नहीं करेंगे सिर्फ पढ़ने से नहीं हो जाएगा, इस चीज़ को याद रखिएगा। एग्जाम टाइम में आपको सॉल्व करने होते हैं क्वेश्चंस, और क्वेश्चंस तभी सॉल्व होंगे जब क्वेश्चंस आप पहले से सॉल्व कर चुके होंगे। वो हम लोग करते हैं प्रैक्टिस टेन ए एम पे डेली मंडे टू सैटरडे, तो उसमें आप रेगुलर रहिए, ठीक है। धन्यवाद।